नमस्कार, safe india में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। देखिए, मेरा पिछला वीडियो आप लोग देख रहे होंगे कि जो है उसमें मैंने बताया है कि बहुत सारे पिन कोड्स एनपीसीआई के द्वारा ब्लॉक किए गए हैं। आपको मैं बता दूं कि इन एक पिन कोड के एरिया में, जो एरिया का पिन कोड होता है, एक पिन कोड के एरिया में कितने सारे मार्केट्स, कितने सारे गांव कस्बे आते हैं, आप लोग ये भली भांति जानते हैं। लेकिन एक एक की गलती के वजह से, एक ने फ्रॉड किया, उस गलती के वजह से पूरे एरिया के पिन कोड को ब्लॉक कर दिया गया और ब्लॉक किया जा रहा भी है। तो इस पे सवाल कौन उठाएगा? भैया आपको बता दें कि अगर आपके एरिया का पिन कोड ब्लॉक है और आप अच्छे से काम कर रहे थे शुरू से लेके अभी तक, किसी के साथ एक भी रुपया का फ्रॉड नहीं किए हैं और एक भी रुपया किसी का नहीं चुराए हैं, आपके दिल को कितना ठेस पहुंचा है, आपका तो रोजी रोटी ही बंद हो गया होगा। तो सबसे बड़ी बात है कि आवाज़ आप लोगों को उठाना है, क्योंकि देखिए हो सकता है कि आए दिन हम लोगों के जिसका भी जिस जिसके भी एरिया का पिन कोड ब्लॉक नहीं है वो ज़्यादा खुश, उनको ज़्यादा खुश होने की ज़रूरत नहीं है। इसलिए ज़्यादा खुश होने की ज़रूरत नहीं है कि हो सकता है कि आपके एरिया में कम से कम हज़ार रिटेलर हैं और उसमें से कोई एक भी रिटेलर, दो भी रिटेलर फ्रॉडबाजी कर देते हैं तो आपके एरिया का पिन कोड भी ब्लॉक हो सकता है एनपीसीआई के द्वारा। और फिर आप जैसे वो लोग पछता रहे हैं जिनके एरिया का पिन कोड ब्लॉक है, वैसे ही आप भी पछता सकते हैं। इसीलिए आपको भी सवाल उठाने का ज़रूरत है, आवाज़ उठाने का ज़रूरत है। मान लीजिए कि मेरे एरिया का, मेरे सारण में भी एक पिन कोड ब्लॉक है, मेरा पिन कोड ब्लॉक नहीं है, लेकिन हो सकता है कि मेरा पिन कोड ब्लॉक हो जाए तो मैं किसके साथ फ्रॉड किया हूँ, मेरा ट्रांजैक्शन देखेंगे ना तो फिर मैं ये जो मैं बता दूँ ना कि ये जो csp, सरकारी csp लेकर के चलाते हैं ना, उनसे भी ज़्यादा मेरा ट्रांजैक्शन है। बोल दूँ तो दो, वो लोग दो मिल के करेंगे, मैं एक अकेला ट्रांजैक्शन करता हूँ, इतना इतना ट्रांजैक्शन है मेरे पास। लेकिन आज तक कोई भी एक भी कंप्लेन मेरे पास नहीं आया कि भैया आप किसी का एक रुपया ले लिए हैं। मेरे जैसे काफ़ी लोग हैं, आप लोग बहुत हज़ारों में हैं, लाखों की संख्या में हैं, सौ में से, हज़ार में से, लाख में से एक करता है और सबको खामियाजा भुगतना पड़ता है। देखिए एनपीसीआई अपना काम करने के बजाय दूसरों पे रेस्ट्रिक्ट लगा रहा है। तो भैया सबसे बड़ी बात है एनपीसीआई आपसे बहुत बड़ी रिक्वेस्ट है हम रिटेलर लोगों का कि आप जो भी रिटेलर इस टाइप का काम कर रहे हैं उनको केवल ब्लॉक कीजिए, ना कि केवल सबको, मतलब कि उस एरिया को ब्लॉक कीजिए ताकि सबकी रोजी रोटी छीन जाए। जो इस पे डिपेंडेंट है, जो शुरू से डिजिटल इंडिया के साथ जुड़ा हुआ है, काम कर रहा है, कितने रिटेलर भाई जो हैं डोर टू डोर जा कर के भी सर्विस देते हैं। हो सकता है कि डोर टू डोर जाने के लिए वो दस बीस रुपये एक्स्ट्रा चार्ज कर लें, तो वो तो आप लोग एक्स्ट्रा चार्ज करने पे बैन तो लगा ही रखे हैं, ऊपर से आप लोग एरिया का पिन कोड ब्लॉक करते हैं तो भैया सब लोग गलती नहीं करता है और सब लोग गलत नहीं होता है, इसलिए जो भी कर रहा है उसके ऊपर सख्त कार्रवाई कीजिए, उसको जेल भेजिए, उसको आजीवन कारावास कीजिए, उसको फांसी पे लटकाइए, लेकिन सौ लोगों का रोजी रोटी छीनने का आपको कोई अधिकार नहीं है। सबसे बड़ी बात है, देखिए उसका जीवन ख़त्म कर दीजिए, उसको फांसी पे लटका दीजिए, लेकिन आप जो है सौ लोगों को मत मारिए, क्योंकि सौ लोगों का जीवन आप छीन लीजिएगा, फिर वो कहाँ जाएंगे, कहाँ रोजी रोटी। आप लोग कितने सरकारी नौकरी निकाल रहे हैं सरकार, हमको बताइए कितने वैकेंसीज निकाल रहे हैं आप। ये जो प्राइवेट सेक्टर से जो लोग काम कर रहे हैं उनका रोजी रोटी बंद करने का आप लोग काम कीजिएगा तो ये लोग कौन से नौकरी करेंगे, लेबर में खटने जाएंगे एमबीए और बीए करके। तो ऐसा गलती एनपीसीआई ना करे, ये गलती एनपीसीआई कर रहा है, रिटेलर लोग नहीं कर रहे हैं। मैं तो डायरेक्ट बोलूँगा कि जो भी एरिया का पिन कोड ब्लॉक हुआ है उनको अनब्लॉक करने का काम किया जाए, और इसलिए किया जाए क्योंकि जो गलत कर रहा है, जो जिसने भी गलत किया है केवल उसके ऊपर कार्रवाई होना चाहिए। उसको ढूंढिए, आपकी प्रशासन सो रही है या मर गई है, सो या मर नहीं ना गई है। आप हम लोगों के टैक्स पेयर के पैसा से आप लोग राज्य कर राज कर रहे हैं, राज्य पर पूरे इंडिया पे राज कर रहे हैं, प्रशासन को सैलरी दे रहे हैं। प्राइवेट सेक्टर के जितने भी लोग हैं, आप ये मत समझिएगा कि कोई टैक्स नहीं भरता है। आप एक बिस्किट का पैकेट भी खरीदने जाते हैं ना, तो उस पर कुछ पैसों का, कुछ रुपयों का टैक्स रहता है, हर एक सामान पे टैक्स देते हैं आप, गरीब से गरीब आदमी टैक्स देता है। तो फिर हम लोग प्राइवेट सेक्टर से काम करने वाले जितने भी लोग हैं, csp चालक हैं, csp चला रहे हैं, एकदम ईमानदारी से चला रहे हैं। मेरे पास जितना ट्रांजैक्शन है ना, सौ से प्लस रोज़ कस्टमर का हैंडल मैं करता हूँ। आप मेरे ऊपर जांच बैठा के देख लीजिए, मेरे अगर पास से एक भी गलत ट्रांजैक्शन निकल जाएंगे तो आप हमको फांसी पर लटका दीजिएगा। मेरे जैसे करोड़ों ट्रांजैक्शन करने वाले हैं, करोड़ों रिटेलर हैं। तो फिर अगर मेरे एरिया का पिन कोड ब्लॉक हो जाए तो फिर मैं भी तो गया फ्री फंड में। जो लोग, हज़ारों लोग जो हमारे पास पैसे निकालने आ रहे हैं, फिर वो कल किसी और एरिया में जाएंगे और उनके साथ फ्रॉड होगा, तो फिर उसका जिम्मेवार जिम्मेवार कौन होगा? आप ही होंगे। तो जो रिटेलर इस तरह का काम कर रहा है, फ्रॉड का काम कर रहा है, उसी के ऊपर केवल कार्रवाई आप लोग कीजिए, उतना छानबीन कीजिए। सीबीआई आपके पास किस लिए है? कोई अगर दस रुपये का फ्रॉड कर रहा है ना, तो उसके ऊपर आप लोग दस हज़ार रुपये खर्चा कीजिए। हम लोगों का टैक्स पेयर का पैसा कहाँ यूज कीजिएगा आप लोग? ब्लैक मनी स्विट्जरलैंड में यूज कीजिएगा आप लोग। ऐसा नहीं चलेगा भैया। उसके ऊपर दस रुपये का फ्रॉड कर रहा है तो हज़ार रुपये खर्चा कीजिए, लेकिन उसको पकड़ के उसके ऊपर कार्रवाई कीजिए। ऐसा नहीं चलेगा कि आप एक रिटेलर के वजह से पूरे पिन कोड्स को, मेरे, मेरा जो पिन कोड है चौरासी बारह जीरो पाँच, मैं यहाँ का निवासी हूँ और यहाँ पे एक दो तीन तीन मार्केट कवर होते हैं। तीन मार्केट में नहीं भी होंगे तो सौ से ज़्यादा रिटेलर्स होंगे और सौ से ज़्यादा रिटेलर्स का अगर मेरा पिन कोड अगर आप ब्लॉक करते हैं तो सौ से ज़्यादा रिटेलर्स को आप जो हैं उनका रोजी रोटी छीनने का काम कर रहे हैं। तो मेरे इस बात को आप लोग गंभीरता से लीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा। मैं तो बस आप लोगों को जागरूक करने का काम करूंगा, बाकी काम आप लोगों को करना है। ऐसा नहीं है कि मैं मतलब कि मैं गोली मरवा के मर जाऊं, सरकार से मुझे फांसी हो जाए और आप लोग अंदर ही अंदर ये करते रहें कि चलो भाई अच्छा काम कर रहा है। भैया मैं अच्छा काम कर रहा हूँ, लेकिन साथ आपको देना है, नहीं दीजिएगा कोई काम नहीं होगा। अकेला चना भाड़ नहीं फोड़ता भैया। तो इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि सारे रिटेलर्स तक इस वीडियो को मतलब ये वीडियो पहुंच जाए और सारे जो है जागरूक हो जाएं। हो सकता है किसी दिन आपका भी पिन कोड ब्लॉक हो जाए, फिर आपकी भी रोजी रोटी छीन सकती है। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। आया होगा तो एक लाइक अवश्य कीजिएगा। फिर मिलते हैं हम लोग अगले किसी नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर, तब तक के लिए नमस्कार।